दोस्तों, आप सब लोग होली के त्यौहार के बारे में जरूर जानते होंगे कि होली एक रंगों का त्यौहार है और पूरे हर्षोल्लास के साथ लोग इसे मनाते हैं। लेकिन आप लोगों को ये पता नहीं होगा कि होली आखिर में क्यों मनाई जाती है और होली के त्यौहार में रंगों से क्यों खेलते हैं। तो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Holi kyu manayi jati hai। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना जरूर बताइए कि आप लोगों का सबसे मनपसंदीदा त्यौहार कौन सा है। तो अब जान लेते हैं कि Holi kyu manayi jati hai। दोस्तों, होली के त्यौहार को होलिका दहन के अलावा रंगों का त्यौहार भी कहते हैं, जिसमें लोग आपस में घुल मिलकर एक दूसरे को रंग रंग लगाते हैं और होली का त्यौहार बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। होली का त्यौहार फागुन की पूर्णिमा को मनाया जाता है। होली के त्यौहार के साथ एक पौराणिक कथा भी है, जिसमें हिरण्यकश्यप नाम का एक राजा था और उसका पुत्र प्रहलाद था। तो प्रहलाद भगवान का भक्त था और हिरण्यकश्यप को यह पसंद नहीं था, तो इसलिए हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मारने के लिए अपनी बहन होलिका की मदद ली थी। तो होलिका को यह वरदान था कि उसे अग्नि में कुछ भी नहीं होता है, इसलिए वो प्रहलाद को गोद में लेके अग्नि में चली गई ताकि उसे मार सके। लेकिन हुआ इसका बिल्कुल उल्टा, प्रहलाद अग्नि से बच गया और होलिका जलकर मर गई। तब से लोग होली का दहन करते हैं और अच्छाई पर बुराई की जीत का जश्न मनाते हैं। और अब जानते हैं कि Holi me rang kyu lagate hai। तो होली के त्यौहार में एक किस्सा और भी है जो कि श्री कृष्ण का किस्सा है। यह माना जाता है कि श्री कृष्ण रंगों से होली खेलते थे और मस्ती भी करते थे, इस वजह से लोग इस त्यौहार में एक दूसरे को रंग भी लगाते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा कि होली का त्यौहार क्यों मनाते हैं और इसमें रंग क्यों लगाए जाते हैं। तो इसी के साथ आज के इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पर जाओगे, सर्च करोगे azaz kaladiya, तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।